हेलो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है हमारी यूट्यूव चैनल को दोस्तों यहां पे टाटा स्टील के तरफ से एक रेक्रूर्मेंट निकल के आ रहा है वेकेंसी निकल के आ रहा है जिसके पास डिप्लोमा क्वालिफिकेशन है और डिग्री क्वालिफिकेशन है उन अगर ओडिशा में वेकेंश निकल के आ रहा है तो पूरा जानकारी देने वाला हूँ वीडियो को एंड तक देखिए कैसे अपलाई करना है अगर अपलाई करना चाहते हो तो एंड तक देखिए वीडियो अगर आच्छा लगए आप प्लीज एक लाइक कीजिए चैनल को सब सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब कर लिजिए उसके साथ दोस्तों अगर आप टेक्निकल स्टुडेंट हो आप मुझे अन एकडेमी में फॉलो करके मेरा बहुत सरा वीडियो देख के तैयारी भी कर सकते हो दोस्तों और दोस्तों अगर कोई भी इसू हरा है डारेक्ली मुझे मेसेज भी कर सकते हो लिंक मैंने डेस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ प्लेस्टोर से डाउनलोड करके मुझे फॉलो कर सकते हो नहीं तो डारेक्ली लिंक से भी फॉलो कर सकते हो यह बहुत ही अच्छा लार्निंग प्लाटफर्म है दोस्तों फ्री लार से वेकेंसी निकल कर रहा है, उस internet description में link दे दिया हूँ, अगर इसको क्लिक कर रहे हो तो click here to apply लिखा गया है, click here to download pdf लिखा गया है, ओफिशियल एडवर्टाइजमेंट आ चुका है जुनियर इंजिनियर ट्रेंडिंग जे इती 2019 बेहच यह जो वेकेंसी निकल कहा रहा है फर जामसेदपूर एंड कलिंगा नगर लोकेशन जामसेदपूर टी एस जे और टी एस के कलिंग टाटा स्टिल कलिंगा नगर टाटा स्टिल जामसेदपूर यह जो कलिंगा नगर है यह ओडिशा में लोकेशन आता है और जामसेदपूर जार्खन में आता है और दोस्तों यह सब भी लोग अपलाई नहीं कर सकते है जिसके relation में है टाटा स्टिल का employee जो लोग आपकी पापा है या आपकी कोई भी relation में है तो उनी लोगों ने apply कर सकते यहाँ पर hints दे दिया है तो दोस्तो और कुछ जानकारी दे देता हूँ employee words son, doctor, son-in-law ऐसे अगर relationship में हो spouse मतलब wife, husband अगर husband है तो आप apply कर सकते हो और जो qualification मांगा गया है दोस्तो यहाँ पर degree है तो apply कर सकते हो diploma है तो apply कर सकते हो 4 year degree और 3 year diploma होना चाहिए और diploma में जो है branch मांगा गया है electronics और mechatronics ऐसा है और फिर diploma में जो मांगा गया है electronics, mechanics, jnt, tata इसका जो college का name दिया गया है जमसेदपूर, गोपालपूर यह सारे जो college का name दिया गया है इस college में है तो अभी apply कर सकते हो candidates in final year अगर आपकी final year है चल रहा है तो भी आप apply कर सकते हो दोस्तो age limit के बात करते हैं तो आपकी should have been born between 89 first March 1st 89 to July 31st 2002 के अंदर आपकी born होना चाहिए और दोस्तो during of training जो training है वो 12 मत का है 12 मत का आपकी training रहेगा meaning physical standard कुछ मांगा गया है अगर stipend के बात करते हैं तो 11,419 आपकी stipend भी मिल जाएगा और कहीं सारा यहां पे रखा गया है facilities और दोस्तों selection procedure के बात करेंगे online return test होगा पहले मतलब बहुत सारा बेज का online return test होगा वो कब होने वाला है 10th December 2018 to 20th December 2018 तो यह interview हो सकता है अगर apply करना चाहते हो तो यहां पे link भी मैंने description में दे दिया हूँ November 27th November तक आप apply कर सकते हो 13th November में शुरू हो चुका है 27th में last date है apply किजिए और यहां पे देख सकते हो उनका authorized person का signature भी है यह जो दिखा रहा हूँ जो पूरा बिल्कुल official है अगर apply करना चाहते हो तो apply किजिए यहां पे दोस्तों देख सकते हो इसको क्लिक कर रहे हो तो आपको apply करने के लिए यहां पे फर्म खोल जाएगा तो दोस्तों यहां पे देख सकते हो application form खोल चुका है जो भी आपको apply करना है दोस्तों जहां पे भी apply करना है यह apply किजिए पूरा डाव शारे फर्म भर लिजिए भरने के बाद नीचे जो कंडिशन रखा गया है वो कंडिशन को फुल्फिल करके नेक्स्ट में कीजिए फोटो सिगनेचर यहां पर मांगा गया है फोटो ग्राफ सिगनेचर जो रिलेशन सिप उनका फोटो चाहिए जो भी मतलब डाकुमेंट्स मा बाद जाहिए